हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। हमने पिछले video में जो आधुनिक काल था हमारा, यानी गद्यकाल, उस गद्यकाल के अंतर्गत हमने भारतेन्दु युग और उनके प्रमुख, भारतेन्दु युग के प्रमुख कवि और उनके रचनाओं के बारे में डिस्कस किया था और trick के माध्यम से उनको समझा था। तो इस video के माध्यम से आज हम जो है Diwedi yug के बारे में बात करेंगे। जो Diwedi yug के प्रमुख कवि हैं और उनकी जो रचनाएं हैं उनके बारे में trick के माध्यम से समझेंगे। और आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, ये बहुत आसान trick हैं। आप इनको रिवाइज करते चलेंगे, दोहराते चलेंगे तो ये आसानी से आपको याद रहेंगी। तो जो Diwedi yug था, तो जो Hajari prasad diwedi के नाम पे जो सरस्वती पत्रिका के संपादक थे, उन्हीं के नाम पे ये जो है Diwedi yug हुआ। यानी जो Hajari prasad diwedi थे और उनकी जो सरस्वती पत्रिका के जो संपादक माने जाते हैं या जो संपादक थे, उन्हीं के नाम पे ये Diwedi yug है। तो हमारे जो Diwedi yug हैं, उस Diwedi yug के जो प्रमुख कवि हैं और जो उनकी रचनाएं हैं, तो उनको हम trick के माध्यम से समझते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि Diwedi yug के जो प्रमुख कवि थे वो कौन-कौन से थे। तो चलिए trick देखते हैं। Trick है, अयोध्या की शरण में मिला माखन और महाप्रसाद। अयोध्या की शरण में मिला माखन और महाप्रसाद। यानी आप जब अयोध्या गए, अयोध्या की शरण में थे, तो वहाँ पर आपको माखन और महाप्रसाद मिला। यानी आपको प्रसाद में माखन और महाप्रसाद मिला। तो अयोध्या से हुए आपके अयोध्या सिंह हरिऔस, अयोध्या सिंह हरिऔस। शरण से हुए मैथिली शरण गुप्त, माखन से हुए माखनलाल चतुर्वेदी और महाप्रसाद से हुए Mahavir prasad diwedi. ये Diwedi yug के प्रमुख चार कवि हैं। कौन-कौन से? अयोध्या सिंह, शरण से मैथिली शरण, माखन से माखनलाल चतुर्वेदी और महाप्रसाद से Mahavir prasad diwedi. तो ये हमारे चार प्रमुख कवि हैं किसके? Diwedi yug के। तो चलिए अब हम इन चार जो हमारे प्रमुख कवि हैं इनकी रचनाओं के बारे में समझते हैं, इनकी रचनाओं के बारे में देखते हैं। सबसे पहले जो हमारे कवि थे Diwedi yug के, वो हैं मैथिली शरण गुप्त। तो इनकी रचनाओं के को हम कैसे याद रखेंगे, उसके लिए आपको याद लाइन याद रखनी क्या? साकेत गुप्ता, साकेत गुप्ता भारती और यशोधरा के साथ पचमढ़ी डेट पर गया। यानी जो साकेत गुप्ता एक कोई शख्स है, तो साकेत गुप्ता किसके साथ? भारती और यशोधरा के साथ पचमढ़ी डेट पर गया। यानी पंचमढ़ी जो है एक स्थान है, पंचमढ़ी एक स्थान है, उस स्थान पर साकेत गुप्ता भारती और यशोधरा के साथ डेट पर गया। डेट समझते ना, सबको पता होगा डेट क्या होती है। तो डेटिंग पे गया। कौन गया? साकेत गुप्ता। किसके साथ? भारती और यशोधरा के साथ। कहाँ पे गया? पंचमढ़ी में गया। सारी चीज़ें क्लियर हो गई, यानी मैथिली शरण गुप्त जी की सारी चीज़ क्लियर हो गई। तो देखिए साकेत गुप्ता, गुप्ता से आप उठा लीजिए गुप्त, यानी सीधे सीधे आपको इंडिकेट कहाँ कर रहा है? मैथिली शरण गुप्त की ओर, कि ये मैथिली शरण गुप्त जी की ही रचनाएं हैं। आइए, साकेत पहली रचना साकेत, भारती से भारत भारती, यशोधरा से सीधे सीधे यशोधरा, और पंचमढ़ी से पंचमढ़ी, और के साथ डेट पर गया। ये सारी चीज़ें आप निगलेक्ट कर दीजिए। यानी मैथिली शरण गुप्त जी की जो प्रमुख रचनाएं थी वो कौन कौन सी थी? साकेत, भारत भारती, यशोधरा और पंचमढ़ी। पंचमढ़ी, साकेत, भारत भारती, यशोधरा और पंचमढ़ी, ये मैथिली शरण गुप्त जी की प्रमुख रचनाएं थी। क्या लाइन याद रखनी है? साकेत गुप्ता, भारती और यशोधरा के साथ पंचमढ़ी डेट पर गया। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगले जो हमारे कवि हैं वो है माखनलाल चतुर्वेदी। माखनलाल चतुर्वेदी, तो हमारे माखनलाल चतुर्वेदी जी की जो प्रमुख रचना है उनको कैसे याद रखेंगे? हिम वाला माखन चरण में समर्पित। हिम वाला माखन कैसा? हिम वाला है, फ्रीजर पे रखा है, बर्फ़ हो गया है, बहुत कूल कूल ठंडा ठंडा है। तो माखन कैसा है? हिम वाला है। माखन हिम वाला है। और उस माखन को, जो हिम वाला माखन है, वो चरण पे समर्पित है, प्रभु के चरण में समर्पित है। अब माखन जो होगा किस पे समर्पित होगा? प्रभु की ही चरण में समर्पित होगा। तो हिम वाला माखन प्रभु की चरण में समर्पित है या चरण में समर्पित है। तो हिम से हो गया हिम किरीटनी और दूसरा हिम तरंगिनी। यानी माखनलाल चतुर्वेदी जी की जो हिम से दो रचनाएं बन रही हैं, कौन कौन सी? हिम किरीटनी और हिम तरंगिणी। और माखन से सीधे माखनलाल चतुर्वेदी, यानी जो हमारे कवि हैं माखनलाल चतुर्वेदी जी, उनकी ये सारी रचनाएं हैं। चरण से हुआ युग चरण और समर्पित से समर्पण, यानी जो हमारे माखनलाल चतुर्वेदी जी हैं इनकी भी चार प्रमुख रचना हैं। कौन कौन सी? हिम किरीटनी, हिम तरंगिणी, युग चरण और समर्पण। हिम वाला माखन प्रभु के चरण चरण में समर्पित, प्रभु के शरण में चरण में समर्पित, यानी हिम वाला माखन प्रभु के चरण में समर्पित। हिम किरीटनी, हिम तरंगणी, युग चरण और समर्पण। तो ये थी माखनलाल चतुर्वेदी जी की प्रमुख रचनाएं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो अगले हमारे जो कवि हैं वो हैं Mahavir prasad diwedi. तो जो Mahavir prasad diwedi हैं, इनकी प्रमुख रचनाएं, इनकी तीन प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी? काव्य, मंजू मंजूषा और सुमन। काव्य, मंजूषा और सुमन। अब इन तीनों रचनाओं रचनाओं को कैसे आप रख सकते हैं? काव्य कैसे याद रखेंगे? काव्या एक लड़की का नाम। मंजूषा कैसे याद रखेंगे? ये भी एक लड़की का नाम होता है। या मंजू याद रखिए, मंजू से मंजूषा। और सुमन, सुमन यानी पुष्प, सुमन भी एक लड़की का नाम है। यानी महावीर प्रसाद जी, Mahavir prasad diwedi जी की जो तीन प्रमुख रचनाएं थी वो थी काव्य, मंजूषा और सुमन। काव्य काव्या, मंजूषा मंजू से और सुमन सुमन से। यानी तीन तीनों किसके हो जाएंगे? ये तीनों लड़कियों के नाम हो जाएंगे। काव्य काव्या, मंजू से मंजूषा और सुमन से सुमन। ये ट्रिक हो गई, ठीक है। तो महावीर प्रसाद जी दिवेदी जी की जो प्रमुख रचनाएं थी वो थी काव्य, मंजूषा और सुमन, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगले जो हमारे कवि हैं वो हैं अयोध्या सिंह हरिऔध। तो इनकी प्रमुख रचनाओं के बारे में हम कैसे याद रखेंगे? उसको याद रखने के लिए, इनकी प्रमुख रचनाओं को याद रखने के लिए ट्रिक है वन में प्रवास रस और औषधि के साथ। जब आप वन में होंगे तो वहाँ से आपको बहुत अच्छी हवा मिलेगी, बहुत अच्छी वायु मिलेगी प्रवास रस में। और वन में और क्या मिलता है? औषधि मिलती है। तो औषधि जो सीधे सीधे आपको इंडिकेट कहाँ करती है? अयोध्या सिंह हरि औध, औध औषधि, औध औषधि। तो औषधि से हमारे हुए अयोध्या सिंह हरिऔध कवि जी, जिनकी प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी है? वन में प्रवास रस, वन में प्रवास रस और औषधि के साथ। तो वन से हुए क्या? वैदेही वनवास, वैदेही वनवास। अगर आपने वैदेही शब्द अगर आपको याद आया हुआ, याद आया हो, अगर आपने रामायण देखी होगी तो वहाँ पे वैदेही शब्द का प्रयोग किया गया है। वैदेही वनवास और प्रवास से प्री प्रवास, प्रवास से हुआ प्री प्रवास और रस से रस कलश। तो अयोध्या सिंह जी की जो प्रमुख रचनाएं थी वो थी प्री प्रवास, वैदेही वनवास और रस कलश। ये इनकी तीन प्रमुख रचनाएं थी। तो इस तरह ये हमारे Diwedi yug के जो प्रमुख कवि थे।
मैथिली शरण गुप्त, माखनलाल चतुर्वेदी, Mahavir prasad diwedi और अयोध्या सिंह हरिऔध जी, ये प्रमुख कवि थे और इनकी हमने प्रमुख रचनाओं के बारे में ट्रिक के माध्यम से अच्छे से समझा। अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो आप लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। और जो भी ये हिंदी साहित्य के पहले के पुराने जो भी video हैं, अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो video के डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक प्रोवाइड करा दिया मैंने, आप देख सकते हैं। और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you.